ई कॉमर्स में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की नीति में बदलाव से Amazon और flipkart जैसे दिग्गजों को बड़ा झटका लगने वाला है, क्योंकि दोनों कंपनियों में हर एक के पास दो से ढाई हज़ार करोड़ रुपए के माल हैं। इनके लिए चिंता का सबब यह है कि एक फरवरी से पहले इस विशाल भंडारे को कैसे ख़त्म किया जाए। दरअसल नई नीति में स्पष्ट कहा गया है, कोई ई कॉमर्स कंपनी उस वेंडर का सामान अपने प्लेटफॉर्म से नहीं बेच सकेगी जिसमें उस ई कॉमर्स कंपनी या उसकी ग्रुप कंपनियों की हिस्सेदारी है। नुकसान सिर्फ कंपनी को नहीं हुआ, भारत के मिडिल क्लास को हुआ है। अभी तो जब नौकरियां छूटेंगी तब पता लगेगा कि मोदी साहब ने पाँच सालों में मिडिल क्लास की कमर तोड़ने में कोई कसर नहीं बाकी रखी। ई कॉमर्स कंपनियां फैशन, एसेसरीज और अपने टाई अप वाले ब्रांड्स वाले दूसरे सॉफ्ट लाइन कैटेगरी के प्रोडक्ट तीन महीने के भंडार बनाया करती हैं। Amazon के लिए क्लाउडेटेल और flipkart के लिए रिटेलनेट का यही काम है। ये दोनों कंपनियां छोटे बड़े ब्रांड से प्रोडक्ट खरीदती हैं जिन्हें ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन बेचा जा सकता है। एक फैशन ब्रांड के सी ई ओ ने पहचान गुप्त रखने की शर्त पर बताया कि कच्चे पक्के आकलन से पता चलता है कि Amazon flipkart के पास करीब करीब पाँच हज़ार करोड़ रुपए के भंडार पड़े हैं। टेक न्यूज रूम की रिपोर्ट।